जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अगर आपने किसी भी स्कूल की किताब पढ़ी है तो आपको ये चीज़ पता होगा कि किसी भी किताब में इस तरीके से नहीं पढ़ाया जाता है कि किसी धर्म विशेष की बात को ही वहाँ पर प्रबल एक एक मतलब सपोर्ट मिले। लेकिन rajasthan से एक खबर निकल कर आ रही है जिसमें कि बताया जा रहा है कि एक किताब है, एक सरकारी, एक प्राइवेट स्कूल की एक किताब है इंग्लिश मीडियम की, जिसमें कि मम्मी को अम्मी और पापा को अब्बू उसमें कहकर बताया जा रहा है। वहाँ पर जो अभिभावक वहाँ पहुँचे तो उन्होंने ये कहा कि बच्चे तो घर में बिरयानी भी मांगने लगे। ये rajasthan की बात निकल कर सामने आ रही है। इस वीडियो को मैंने सोशल मीडिया पर पोस्ट भी किया है और अपने इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि दरअसल ये क्या कुछ बात है जो निकल कर सामने आई है। दंगों और कन्हैया लाल की इस्लामिक आतंकियों द्वारा हत्या के बाद rajasthan एक बार फिर से चर्चा में। राज्य के kota जिले के प्राइवेट स्कूल की कक्षा दो में ऐसे पाठ्यपुस्तकों का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसमें उर्दू नामों और शब्दों को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसको लेकर बवाल हो चुका है। अभिभावकों का आरोप है कि छोटे-छोटे बच्चों के मन में उर्दू शब्द भरे जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि स्कूल में बड़ी संख्या में गैर मुस्लिम छात्र पढ़ते हैं। इनके अभिभावकों ने इस तरह के स्कूली पुस्तकों के इस्तेमाल पर रोष जताया है और कहा जा रहा है कि किताब में माँ पिताजी के बदले बच्चों को अम्मी अब्बू बोलना और बिरयानी बनाना सिखाया जा रहा है। इसको लेकर news 24 ने कुछ बच्चों के अभिभावकों का एक वीडियो साझा किया। इस वीडियो में अभिभावक पाठ्य पुस्तकों का विरोध कर रहे हैं। वीडियो में एक महिला कहती है कि बच्चों को ऐसी शिक्षा कैसे दे सकते हैं ये लोग, हम हिंदू लोग हैं, हम बिरयानी बनाना नहीं जानते। आप हर एक दिन के बाद बच्चों से कहते हैं कि बिरयानी बना कर लाओ, बिरयानी बना कर लाओ। बच्चा बोलता है कि मम्मी वहाँ सिखाया जाता है, अम्मी बोलो, अब्बू बोलो। ये भाषा हमारे बच्चों को क्यों समझाते हैं आप लोग? वीडियो में एक अन्य महिला एक किताब दिखाते हुए कहती है कि ये देखो, इसमें अम्मी अब्बू कहना सिखा रहे हैं, ये अपनी संस्कृति की भाषा है क्या? इसमें देखो बिरयानी बनाना सिखा रहे हैं और कहते हैं कि सप्ताह में एक बार इसको बना के भी लेके आओ। इसमें माँ के लिए अम्मी और पिताजी के लिए अब्बू जैसे संदर्भों के अलावा पुस्तक में कहानी के पात्रों के लिए शानू, सानिया, शीनिया, आमिर, नसीम जैसे मुस्लिम नामों का इस्तेमाल किया गया है। अभिभावकों का कहना है कि एक निजी अंग्रेजी माध्यम के स्कूल में पढ़ने वाले उनके बच्चे अब्बू और अम्मी जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर घर पे भी करने लगे हैं और खाने के लिए बिरयानी की मांग भी करने लगे हैं। वीडियो में कक्षा दो के जिस पुस्तक को अभिभावक दिखा रहे हैं उसका नाम गुलमोहर है। गुलमोहर पुस्तक का प्रकाशन हैदराबाद के एक प्रकाशक द्वारा किया गया है। इस पुस्तक में 113 पन्ने और इसकी कीमत करीब साढ़े तीन सौ रुपये है। ये किताब सीबीएसई से संबंधित इंग्लिश मीडियम स्कूल की कक्षा दो की बताई जा रही है। इस किताब के पहले chapter too big too small में बच्चे को नए शब्द के रूप में मदर को अम्मी और फादर को अब्बू बताया गया है। चैप्टर जो दूसरा चैप्टर है उसमें ग्रैंडपा फारूक गार्डन मतलब <laughs> दादाजी फारूक का बगीचा शीर्षक से है। इसमें मुस्लिम बच्चा आमिर अपने दादा फारूक को दिखाया गया है। और वहीं छठे चैप्टर में पेज नंबर 20 पर बताया गया कि पेरेंट्स किचन में हैं और वे बिरयानी बना रहे हैं। स्कूली बच्चों के माता-पिता ने किताब के बारे में बजरंग दल के स्थानीय प्रतिनिधियों से शिकायत की। इसके बाद संगठन ने राज्य के शिक्षा विभाग में शिकायत दर्ज कराई है और इस किताब को स्कूली शिक्षा के इस्लामीकरण के प्रयास में बताया जा रहा है। बता दें कि यह मामला ऐसे समय में सामने आया है जब झारखंड के कई इलाकों में सरकारी स्कूलों के नामों में उर्दू जोड़ दिया गया है और रविवार की जगह उसमें शुक्रवार जुम्मे की जगह पर छुट्टी घोषित कर दी गई है।
ऐसा स्थानीय लोगों ने खुद ही दबाव बनाकर करवाया है। उनका कहना है कि उन इलाकों में सत्तर परसेंट आबादी मुस्लिम है, इसलिए उनके अनुसार नियम कायदे होनी चाहिए। ये बात है दुमका की। दुमका झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का गृह जिला भी है। बावजूद इसके जिले के तैंतीस सरकारी स्कूलों ने अपना नाम में उर्दू जोड़ लिया है ताकि रविवार की जगह शुक्रवार को छुट्टी दी जा सके, लेकिन प्रशासन ने इसकी भनक तक नहीं ली। उसकी नींद तब टूटी जब मीडिया में यह मामला सामने आया और शिक्षा के कथित इस्लामीकरण को लेकर राज्य सरकार की किरकिरी शुरू हुई। अब दुमका की जिला शिक्षा अधीक्षक डीएसई संजय कुमार दास ने इसकी जांच की बात कही। उन्होंने कहा है कि हमने तैंतीस स्कूलों के बीओ को पत्र लिखकर इस मामले की जांच को कहा है। सभी स्कूलों के नाम उर्दू हैं। इस बात की जांच भी की जा रही है कि उर्दू इन स्कूलों के नाम से आखिर कैसे जुड़ी और सरकारी स्कूलों में किन कंडीशंस में शुक्रवार को साप्ताहिक अवकाश दिया जाता है। शुक्रवार को स्कूल बंद रखने के लिए विभाग की ओर से कोई निर्देश नहीं दिए गए हैं। सीधी सी बात है, अभी ये साफ नहीं हो पाया है कि जिले के स्कूलों में जुमे की छुट्टी कब से चल रही है, लेकिन ये इस तरह का पहला मामला नहीं है। राज्य के जामताड़ा में भी सौ से ज़्यादा सरकारी स्कूल ऐसे आए हैं, सामने आए हैं जहां शुक्रवार को छुट्टी दी जा रही है। इसकी वजह से इन स्कूलों में मुस्लिम बच्चों की संख्या सत्तर परसेंट से ज़्यादा होना बताया जा रहा है। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि इलाके के कुछ मुस्लिम युवकों ने छुट्टी के दिन बदलने की शुरुआत दो तीन स्कूलों से करवाई थी, फिर ये बढ़ते बढ़ते सौ से ज़्यादा स्कूलों तक पहुंच गई। इसके बाद ही दुमका में तैंतीस सरकारी स्कूलों के नामों में उर्दू जोड़े जाने का मामला भी सामने आया था और खबरों में बताया गया था कि इन स्कूलों में भी दूसरे स्कूलों की तरह हिंदी मीडियम में पढ़ाई होती है, लेकिन छुट्टी जुमे की होती है। मुस्लिम बहुल इलाके में इन स्कूलों में सप्ताह की शुरुआत में शनिवार से होती है और बच्चों को दिए जाने वाले मिड डे मील का जो मेन्यू स्कूलों की दीवारों में लिखा है उसमें भी सप्ताह की शुरुआत शनिवार से दिखाई गई है। रविवार को मेन्यू में चावल, दाल व हरी सब्जी के प्रावधान का उल्लेख है। साथ ही शुक्रवार के दिन वाला कॉलम छुट्टी के चलते खाली है और यहाँ पर जुमा लिखा हुआ है। गौरतलब है कि झारखंड के ही गढ़वा में एक स्कूल में मुस्लिम समुदाय द्वारा प्रिंसिपल पर इस्लामी नियम लागू करवाने के लिए दबाव बनाने का मामला भी सामने आया था। रिपोर्ट के अनुसार मुस्लिम समुदाय ने प्रिंसिपल को कहा था कि क्षेत्र में उनकी आबादी पचहत्तर परसेंट है, इसलिए नियम भी उनके हिसाब से ही होंगे। पहले यहाँ दया का दान विद्या का प्रार्थना करवाई जाती थी, हालांकि अब तू ही राम तू ही रहीम प्रार्थना स्कूल में होने लगी। इसके साथ ही स्कूल में बच्चों को हाथ जोड़कर प्रार्थना करने से भी मना कर दिया गया। मतलब ये कुछ मामले हैं जो लगातार निकल कर सामने आ रहे हैं और सभी के मतलब ध्यान आकर्षित करने के लिए काफ़ी है कि आखिर ये क्या कुछ चल रहा है और किस तरीके से चीज़ों को बदलाव के प्रति मतलब धक्का दिया जा रहा है। कोई ज़बरदस्ती ही की जा रही होगी, अपने आप तो ये चीज़ें जाएंगी नहीं। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।